आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है इस नए वीडियो में। आज हम बात करेंगे रिलायंस पावर की। ये एक सीरीज है जिसमें हम बात करेंगे ज्यादातर पेनी स्टॉक्स की और कहां से वैल्यू आएगी उनकी और कैसे हो सकती है आगे आने वाले समय में ऊंचाई की झलक। आइए चलकर शुरुआत करते हैं one of the best penny stock in ADAG group. और देखिए रिलायंस पावर के पास मल्टीपल प्रोजेक्ट एग्जीक्यूशन का काम चल रहा है। अब अगर हम यहां पर फंडामेंटल बात करें तो रिलायंस पावर की जो मार्केट कैप की दृष्टि से बात करेंगे तो वो करीब करीब 900 करोड़ की कंपनी है। मार्केट कैप एक स्मॉल कैप की तरह से इसको ट्रीट कीजिएगा, एक पेनी स्टॉक की तरह से ट्रीट कीजिएगा, ताकि आप इसमें अकॉर्डिंगली अपने एलोकेशन को कर सकें। अगर इसकी हम बात करें यहां से सेल्स की फिगर की, तो दिसंबर के नंबर्स आ चुके हैं। दिसंबर में करीब 1800 करोड़ का उनको सेल्स हुआ था कंपेयर टू 2400 करोड़ के पिछले सितंबर में। वहीं पर उन्होंने एक्सपेंडिचर को उसी हिसाब से कंट्रोल किया है, 1200 करोड़ का एक्सपेंडिचर रहा कंपेयर टू 1600 करोड़ के। और प्रॉफिटेबिलिटी देखी जाए तो प्रॉफिटेबिलिटी डिप हुई है, 88 करोड़ की प्रॉफिट है कंपेयर टू पिछले क्वार्टर के 170 करोड़। पर इंटरेस्टिंग बात यह है कि पिछले तीन क्वार्टर में ये कंसिस्टेंटली एक प्रॉफिट पॉजिटिव मोमेंटम बना के रखा हुआ है। अगर ऐसा मोमेंटम कंटिन्यू रहा तो हो सकता है आने वाले समय में और भी तेजी का असर रहे इस स्टॉक में। फंडामेंटली सही जगह पर बैठा हुआ है। Please consult your financial adviser before investing in trading. अब अगर हम बात करें यहां पर डिमांड की, आने वाले समय में पावर की कंजम्पशन बढ़ती ही जाएगी, तो डिमांड जो है उसका ग्रोथ ट्रेजेक्टरी बहुत ऊपर है। और यहां पर इंडस्ट्रियलाइजेशन जैसे जैसे इंप्रूव होगा तो आगे आने वाले समय में सबकी पावर डिमांड बढ़ेगी। और स्पेशली अब समर टाइम आने वाला है तो लोगों के पास एसी की बहुत ज्यादा रिक्वायरमेंट रहती है, स्पेशली दिल्ली जैसे एरिया में जहां पर आपका बहुत ज्यादा गर्मी होती है पॉल्यूशन की वजह से, तो लोगों को प्रेफरेंस रही रहती है कि घरों में रहें और एसी चलता रहे तो वो कन्वीनियंटली काम करते रहेंगे, अपना ऑफिस का हो चाहे बच्चों के घर की पढ़ाई हो। तो उस हिसाब से बढ़िया पोजीशन बन रही है यहां पर। अब अगर हम देखें इनके फ्यूचर ग्रोथ के प्रोस्पेक्ट्स क्या हैं, मल्टीपल प्रोजेक्ट एग्जीक्यूट करने की कोशिश कर रहे हैं और ना ही सिर्फ इंडिया में बल्कि इंटरनेशनल मार्केट में भी ये प्रोजेक्ट एग्जीक्यूट कर रहे हैं। बांग्लादेश में इन्होंने अपना नया प्रोजेक्ट शुरू किया है, उसके बारे में हम आपको डिटेल में बताएंगे। आइए चलकर बात करते हैं आगे कुछ जो हमारे पास की न्यूज पॉइंट्स हैं इस स्टॉक के लिए। तो सेकंड जो न्यूज है हमारे पास में आपके लिए, देखिए क्वार्टर थ्री रिजल्ट जो है उसमें प्रॉफिट करीब करीब 6% के आसपास ऊपर है, एट करीब 52 करोड़ के आसपास। ये स्टैंड अलोन नहीं है, कंसोलिडेटेड प्रॉफिट है। तो उसके चलते हुए आगे आने वाले समय में ये और भी तेजी से ऊपर बढ़ने की कोशिश करेगा। यहां पर डेप्ट की एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है और इसी वजह से ये एक प्रॉब्लमेटिक या पेनी स्टॉक कह सकते हैं इसको। पैंडेमिक कंपनी रीपेड 1271 करोड़, तो इन्होंने अच्छा अपना रिजल्ट करने के बावजूद 1200 करोड़ का डेप्ट भी रिड्यूस किया है दिसंबर 31। अब will repay 2000 crore in March quarter. तो अपना इनका जो टारगेट है डेप्ट को रिड्यूस करने के लिए वो सही तरह से कर रहे हैं। आगे आने वाले समय में इनको बढ़िया ग्रोथ दिखाई देगी। The group only engage in generation of power, जैसा आपको पता है पावर जनरेशन में ही कहते हैं, और आगे आने वाले समय में यहां पर बढ़िया तरह से इसकी डिमांड बढ़ेगी। Demand for the electricity, consumption mix and result of average tariff realization, bill collection from customer may impact the performance. तो आने वाले समय में इन सब के साथ में धीरे-धीरे ये इंप्रूव होंगी और बढ़ेगा इसके लॉन्ग टर्म का व्यू। यहां पर with in an operating portfolio 5945 megawatt की एनर्जी का प्रोडक्शन करते हैं ये, और उन्होंने रिन्यूएबल एनर्जी में भी अपना काम शुरू किया है, जिसमें अभी परसेंटेज कम है बट आगे आने वाले समय में और तेजी से परसेंटेज बढ़ेगी। दूसरी मेजर खबर जो है, जैसा हमने आपको बताया कि ये इन्होंने एक साइन की है deal for full financing total of 642 million approximately new gas fired thermal power generation plant in Bangladesh. तो बांग्लादेश में ये अपना एक जनरेशन पावर को लिए फंडिंग के लिए उनको ऑलरेडी अप्रूव हो चुका है। अब देखिए ये इसकी जो पावर कैपेसिटी है 745 megawatt natural gas combining cycle power project in Meghnaghat, Bangladesh. Project company has now signed a loan with full financing totaling of 642 million और यहां से जापान बैंक के साथ उन्होंने टाई अप किया है, Reliance Power said to a regulatory filing, और इसके चलते हुए अब नए प्रोजेक्ट बनेंगे तो रेवेन्यू बढ़ेगा और साथ ही साथ में उनकी प्रॉफिटेबिलिटी भी कम होगी। चैनल का फाइव बाय फाइव रूल हमेशा ध्यान रखिए दोस्तों, आपकी वेल्थ प्रोटेक्शन के काम आएगा। टेक्निकल अगर देखें तो देखिए इसमें सिर्फ तीन पैरामीटर पर इसको वैल्यूएशन किया जाएगा। काफी टाइम से इसने कंसोलिडेशन किया, नीचे से एक रुपए सत्तर पैसे से बढ़कर ये करीब करीब चार रुपए तक चला गया था। अब यहां से इसने कंसोलिडेशन के ढाई रुपए तक गया, फिर थोड़ा ऊपर गया और अब ये अपने एलिगेटर इंडिकेटर के मीन के आसपास घूम रहा है। मीन के नीचे आप चाहें तो इसको एक्यूमुलेट कर सकते हैं और ये बहुत बढ़िया डिमांड जोन है। यहां से तीन रुपए बीस जो करंट पैसे है से लेकर दो रुपए अस्सी पैसे तक की एक बढ़िया डिमांड जोन है। यहां पर आप इसको अक्यूमुलेट करके अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं। बुलिंजर बैंड को देखेंगे तो बैंड नीरो हो, बैंड नीरो हो रहा, नैरो हो रहा है और यहां से 3.12 के आसपास इसका एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट रहेगा और एक बार इसने तीन रुपए चालीस पैसे को तोड़ा तो तीन रुपए साठ पैसे तोड़कर फिर ये अपना लाइफ टाइम हाई बनाने की कोशिश करेगा पिछले दो सालों का। सुपर ट्रेंड के इंडिकेटर के बेसिस पर गैप नैरो होता जा रहा है। तीन रुपए पिछहत्तर पैसे का एक की रेजिस्टेंस रहेगा। जैसे ही एक बार अटेम्प्ट किया है, एक और अटेम्प्ट करेगा तो उसको तोड़कर फिर ये ऊपर जाने की तैयार रहेगा। आरएसआई एक न्यूट्रल जोन में है, तो जिन लेवल पर हमने आपको कंक्लूजन की बात की जाए, जिन लेवल पर हमने आपको सपोर्ट की डिमांड बताई है, वहां पर आप उस रेंज में इस स्टॉक को खरीद सकते हैं। और साथ ही साथ में अगर आप लॉन्ग टर्म का व्यू रख रहे हैं इस स्टॉक में तो ये इसका टारगेट बहुत ऊंचा है।
पेनी स्टॉक होने की वजह से अगर बाइंग आती है तो बहुत तगड़े से बाइंग आती है और अपर सर्किट चलता है, और वही केस है अगर सेलिंग आती है तो वो भी नीचे की तरफ को सेलिंग चलेगी। अगर हम बात करें यहां पर कि हमारा व्यू बुलिश है, जी हां हमारा व्यू बुलिश है स्टॉक में। आप हमारे टारगेट को जानना चाहते हैं, हमारा टारगेट आने वाले तीन साल के अंदर इसका पंद्रह रुपए का है। तो ये एक मल्टी बैगर की तरह से आपको प्रस्तुत किया जा रहा है। बाय कीजिए और होल्ड कीजिए, लॉन्ग टर्म की दृष्टि से बहुत अच्छा पोर्टफोलियो ग्रो करेगा आपका। दोस्तों अगर आपको स्टॉक मार्केट में लर्निंग करनी है और साथ ही साथ में आपको डे ट्रेडिंग कर कर पैसा कमाना है तो उसके लिए हमने एक कस्टमाइज प्रोग्राम डिजाइन किया है जिसमें आपको चीजों की बारीकियां समझाएंगे, डिटेल से एक्सप्लेनेशन किया जाएगा और बताया जाएगा कि आगे की क्या प्रक्रिया होनी चाहिए आपकी इन सारे स्टॉक में। अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं तो आप हमारी टेक्निकल वर्कशॉप ज्वाइन कर सकते हैं, बेसिक टेक्निकल वर्कशॉप या फिर ट्रेडिंग।